जब भी हम घर में कोई सब्जी लाते हैं तो पूरी कोशिश करते हैं कि उसका हर हिस्सा जितना ज़्यादा यूज़ हो सकता है उतना ज़्यादा यूज़ करें, किसी हिस्से को भी वेस्ट ना जाने दें। तो उसी तरीके की है आज की recipe. ये है करेले के छिलकों की recipe. वही छिलका जिसको हम उतार देते हैं ताकि जो हमारा करेला है ज़्यादा कड़वा ना हो। तो आज है उसी की recipe ताकि हम अपने करेले का बेस्ट यूज़ करें और हेल्थ भी हमारी बनी रहे। तो यहाँ पे मैंने एक पैन में लिया है सरसों का तेल। आप चाहें तो रिफाइंड भी ले सकते हैं। एक टेबल स्पून ऑयल है, इसको गर्म कर लेंगे अच्छे से। और फिर डाला है आधा टीस्पून मैंने इसमें राई, और राई को हम चिटकने देंगे। और जब ये हो जाए, एक आध मिनट लगेगा, तो मैंने इसमें डाला है आधा चम्मच जीरा। जीरे के साथ साथ मैंने इसमें डाली है जो सौंफ होती है अपनी, वो आधा चम्मच से थोड़ी सी कम, और थोड़ी सी मैंने इसमें डाली है कलौंजी, वो अचारी फ्लेवर के लिए। बस हमें एक दो मिनट तक इसको पका लेंगे लो से मीडियम फ्लेम पर। तो जब ये हो जाए तो उसमें मैंने डाली है थोड़ी सी हींग, दो चुटकी के करीब, और बस बढ़िया से इसको भी हम पका लेंगे। और यहाँ मैंने डाला है मोटा मोटा काट के एक प्याज, मीडियम साइज़ का प्याज। तो क्वांटिटी मैंने इसमें नॉर्मल रखी क्योंकि छिलके बहुत ज़्यादा नहीं उतरते, तो इसलिए ये एक टाइम की सब्जी ही बनेगी। तो प्याज को हम ऐसे हल्का ट्रांसपेरेंट कर लेंगे। तो बस अब मैं इसमें डालूंगी एक बड़ा आलू, जिसको मैंने ऐसे छोटे छोटे क्यूब्स में काट लिया है। आप चाहें तो इसमें दो मीडियम साइज़ के आलू डाल सकते हैं। बढ़िया से इसको मिक्स करेंगे और ढक के हम इसको पकाएंगे पाँच से सात मिनट तक। तो यहाँ मैंने इसको ढक दिया है, तो पाँच से सात मिनट में ये काफ़ी हद तक पक जाएंगे। तो आप देख सकते हैं कि आलूओं का कलर हल्का सा येलो हो गया है, तो बस ये आधे पक गए हुए हैं। तो अब हम इसमें डालेंगे अपने करेले के छिलके। तो आधा किलो करेले थे मेरे पास, उसका मैंने हल्का हल्का छिलका उतारा और उसको बस सिंपली धोया है, कोई नमक नहीं लगाया क्योंकि हल्का कड़वापन मैं चाहती थी। तो बस इसमें वो डाला है। साथ में डाली है मैंने ताज़ी हरी मिर्च, मतलब लाल रंग की थी वो, और हल्दी, लाल मिर्च, धनिया पाउडर और नमक। बस यही बेसिक मसाले डाले हैं। अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे और थोड़ा सा हम इसमें पानी डालेंगे, मतलब एक दो बार पानी का छींटा डालेंगे ताकि जो हमारे मसाले हैं वो जले नहीं। और इसको ढक के पकाएंगे फिर से पाँच से सात मिनट तक। तो इतने टाइम में ये हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं, अगर ज़रूरत पड़े तो आप थोड़ा सा पानी और डाल सकते हैं अगर आपको लगे कि ये नीचे जल रहा है। तो बस ये देखिए तैयार है। हम एक बार देख लेते हैं कि आलू हमारे हुए हैं कि नहीं। तो आलू हो गए हैं, तो अब डाला है थोड़ा सा गरम मसाला और खटाई के लिए आमचूर। जो आमचूर है वो बैलेंस करेगा करेले की कड़वाहट को। तो बस इसको अच्छे से आप सर्व करें। इसको एज ए साइड डिश दाल के साथ खाएंगे, बहुत बढ़िया लगता है। तो इस तरीके से आप अगर recipe बनाएंगे तो आपके छिलके भी वेस्ट नहीं होंगे और एक नई recipe भी आपकी बन जाएगी। अगली बार आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा, मुझे लगता है कि आप सबको अच्छी लगेगी क्योंकि ये हेल्दी भी है और हमारी कोई वेस्टेज भी नहीं हो रही। ऐसी बढ़िया लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा and do like and share.